सभी को नमस्कार। संस्कृत की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम सभी लोग MP BOARD की संस्कृत सुरभि कक्षा आठवीं के प्रथम पाठ का अध्ययन करने जा रहे हैं। प्रथमः पाठः लोकहितं मम करणीयम। संस्कृते गीत परंपरा अति समृद्धा प्राचीना च। संस्कृत में गीत की परंपरा अति समृद्ध और प्राचीन है। जनैः मनःसिदृढ़ संकल्पं कृत्वा कथमाचरणीयमित्यस्मिन् गीते वर्णितं गीतेऽस्मिन् जनेषु परोपकार भावनोत्पादनं दरीदृश्यते। लोगों को मन में दृढ़ संकल्प करके इस गीत में वर्णित परोपकार के भावों को अपने मन में धारण करना चाहिए, अपने जीवन में धारण करना चाहिए। तो आइए अध्ययन करते हैं प्रथम श्लोक का। मनसा सततं स्मरणीयं वचसा सततं वदनीयं लोकहितं मम करणीयं लोकहितं मम करणीयम। मनसा सततम स्मरणीयम, इसका अर्थ है मन से नियमित रूप से स्मरण करते रहना चाहिए, यानी ईश्वर का स्मरण करते हुए और सही बातों का चिंतन करना चाहिए। वचसा सततम वदनीयम, और वाणी से सदैव अच्छी बातें और सही समाज के योग्य बातों का ही का बातों को ही बोलना चाहिए। लोकहितम मम करणीयम, संसार का हित ही मुझे करना चाहिए। लोकहितम मम करणीयम, समाज का हित ही हमको करना चाहिए। न भोग भवने रमणीयम न च सुख शयने शयनीयम अहर्निशं जागरणीयम लोकहितम मम करणीयम। हमें किसी भी भोग भवन में, यानी सम, हमारे पास कोई भी भोग विलास के समाज साधन है, उनमें ना ही हमको रमण करते रहना चाहिए, यानी उन्हीं में नहीं लिप्त रहना चाहिए। न च सुख शयने शयनीयम, और ना ही सुख की सैया पर सोकर या सुख की सैया में ही व्यस्त बने रहना चाहिए, उसी में सोए रहना चाहिए। अहर्निशं जागरणीयम, इन सबको छोड़कर हमें नियमित रूप से जागृत रहना चाहिए। जागृत होने का अर्थ है हमें समाज के सभी कार्यों में और परोपकार के कार्यों में जागृत अवस्था में रहते हुए कार्य करना चाहिए। लोकहितम मम करणीयम, हमें संसार का हित करना चाहिए। तीसरा श्लोक देखते हैं। न जातु दुखम गणनीयम न च निज सौख्यम मननीयम कार्यक्षेत्रे त्वरणीयम लोकहितम मम करणीयम।
हमें न जातु दुखम गणनीयम, जातु यानी स्वयं के, हमें अपने दुखों की गणना नहीं करना चाहिए। हमारे जीवन में कोई ना कोई दुख आते ही रहते हैं। न च निज सौख्यम मननीयम, ना ही हमें अपने सुखों के मन को मन से लगाकर उनका चिंतन करते रहना चाहिए या उनमें सुखी बने रहना चाहिए। इस अर्थात ना ही हमें दुख की चिंता करनी चाहिए और ना ही हमें सुख में खुश होते हुए उसका मनन करना चाहिए। हमें क्या करना है? कार्य क्षेत्रे त्वरणीयम, कार्य के क्षेत्र में जो हमारा कार्य क्षेत्र या जो हमारा कार्य है उसमें पूर्ण ऊर्जा के साथ और गति के साथ त्वरणीयम यानी तीव्रता के साथ लगना चाहिए। लोकहितम मम करणीयम, हमें संसार का हित करना चाहिए। दुख सागरे तरणीयम, कष्ट पर्वते चरणीयम, विपत्ति विपने भ्रमणीयम, लोकहितम मम करणीयम। दुख के सागर हमारे जीवन में जो आते हैं उनमें हमें डूबना नहीं चाहिए, उनमें तरणीयम यानी तैर के उनको पार करना चाहिए। कष्ट पर्वते चरणीयम, जो हमारे जीवन में कष्ट के पर्वत आते हैं उनके उनके सामने हमको नतमस्तक नहीं होना है, उनके ऊपर प्रयास करके हमें उनके ऊपर चढ़ना चाहिए। विपत्ति विपने भ्रमणीयम, विपत्तियों के वन में, जंगल में हमको भ्रमण करते हुए उसमें मार्ग ढूंढते हुए निकलना चाहिए। लोक हितम मम करणीयम, हमें संसार का हित करना चाहिए। इस श्लोक का अर्थ है कि हमें दुख में, दुख के सागर में और पर्वतों के पर्वत रूपी कष्टों में या फिर विपत्ति रूपी वन में भी किसी भी तरीके से रुकना नहीं है, उनमें से भ्रमण करते हुए, चढ़ते हुए या तैरते हुए निकलना है। गहनारण्ये घनांधकारे बंधुजनाये स्थिता गह्वरे तत्र मया संचरणीयम लोकहितं मम करणीयम लोकहितं मम करणीयम। गहनारण्य यानी घने जंगलों में भी, घनांधकारे घने अंधेरे के अंदर, यानी हमारे ऐसे बंधु बंधु जनाये स्थिता गहवरे, और ऐसे भाई बहन जो गहरी गुफाओं में निवास कर रहे हैं। इसका अर्थ क्या है? गहनारण्य यानी दुख के घने जंगल में या कष्टों के अंधकार में, और जो हमारे बंधु हैं, बंधु जना स्थिता गहवरे यानी इन जीवन की कठिनाइयों की गुफाओं के रूपी कठिनाइयों में जो गहन अंदरूनी हिस्से में निवास कर रहे हैं, यानी जो जीवन में दुख से, कष्ट से या संकट से पीड़ित है, ऐसे बंधुओं के पास तत्र मया संचरणीयम, हमें अपने ऐसे भाई बंधुओं के पास संचरणीयम यानी जाना चाहिए। लोक हितम मम करणीयम, और हमें समाज का हित करना चाहिए, संसार का हित करना चाहिए।
इस श्लोक का अर्थ गूढ़ है कि हमको हमारे बंधु जो कष्ट में हैं, दुख में हैं या जो वंचित हैं और दूर एरिया में, दूर दराज जहाँ रहते हैं, ऐसे सारे बंधुओं के पास हमें जाकर उनके सुख दुख का हाल लेके उनके साथ उनकी सेवा शुश्रूषा करनी चाहिए। ऐसे समाज का हमें लोकहित करना होगा। इस तरीके से अध्याय समाप्त होता है। इसमें पांच श्लोक थे जो हमारे जीवन में हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में बताते हैं। आइए अब इसके प्रश्न उत्तर करते हैं। आइए सबसे पहले अब हम शब्दार्थ को देखते हैं। करणीयम, करणीयम का अर्थ है करने योग्य कार्य करना चाहिए। त्वरणीयम, त्वरणीयम का अर्थ है शीघ्रता करनी चाहिए। दुख सागरे अर्थात दुख रूपी सागर में। कष्ट पर्वते, कष्ट रूपी पर्वत पर, ये दोनों ही सप्तमी विभक्ति में है। गहनारण्य, गहनारण्य अर्थात घने जंगल में या वन में, ये भी सप्तमी विभक्ति है। गहवरे अर्थात गुफा में। ये वो सारे अर्थ हैं, शब्दार्थ हैं जो हमारे पाठ में आए हुए हैं। इन्हें हमें विशेष रूप से याद रखना होगा और इन्हें हमें अपने अध्याय में लिखना चाहिए। अब हम एक पदेन उत्तर देखते हैं। इसमें एक शब्द में ही हमको उत्तर लिखना है। मनसा किम करणीयम अर्थात हमें मन से क्या करना चाहिए? मन से हमें स्मरण करना चाहिए, स्मरणीयम। वचसा किम करणीयम, वाणी से हमें क्या करना चाहिए? वाणी से हमें बोलना चाहिए, वदनीयम। कस्मिन् न रमणीयम, हमें भोग भवन में रमण नहीं करते रहना चाहिए, भोग भवने। किम न गणनीयम, हमें क्या गणना नहीं करनी चाहिए? हमें दुख की गणना नहीं करनी चाहिए, दुखम। किम न मननीयम, हमें किस बात का मनन नहीं करना चाहिए? निज सौख्यम न मननीयम। तो यहाँ पर हमको लिखना होगा एक शब्द, निज सौख्यम। इस प्रकार से एक पदेन उत्तर पूर्ण होते हैं। अगला देखते हैं हम एक वाक्यन उत्तरम लिखत। इसमें हमको एक वाक्य बनाना है। कुत्र त्वरणीयम, कहाँ हमें तीव्रता के साथ जाना चाहिए? हमें कार्य क्षेत्र में तीव्रता के साथ जाना चाहिए। कार्य क्षेत्रे त्वरणीयम, कुत्र के स्थान पर कार्य क्षेत्रे लिखना चाहिए। कस्मिन तरणीयम, किसमें तैर के निकलना चाहिए? हमें दुख सागरे, दुख के सागर से तैर कर निकलना चाहिए। तो यहाँ पर कस्मिन के स्थान पर लिखेंगे दुख सागरे। कुत्र चरणीयम, हमें कहाँ चढ़ना चाहिए? हमें कष्ट पर्वते यानी पर्वतों के जो कष्ट के पर्वत हैं उनके ऊपर हमें चढ़ना चाहिए। तो कष्ट पर्वते चरणीयम।
विपत्ति विपने किम करणीयम? विपत्तियों के वन में हमें क्या करना चाहिए? तो हमें विपत्तियों के वन में भ्रमण करते हुए वहाँ से निकलना होता है, इसलिए विपत्ति विपने किम के स्थान पर लिख, लिखेंगे भ्रमणीयम। और अगला है मम किम करणीयम, हमें क्या करना चाहिए? हमें लोकहित करना चाहिए। मम किम के स्थान पर लोकहितम, मम लोकहितम करणीयम। ये सभी एक वाक्य उत्तरम लिखत हैं, इसलिए इसमें हमको पूरा वाक्य बनाना होगा। जो शब्द मैंने लिखे हैं वो आपको कुत्र, कस्मिन, किम इनके स्थान पर लिखकर और प्रश्न में से पूरा उतारते हुए या लिखते हुए हमको पूर्ण करना है। जैसे प्रथम है कुत्र त्वरणीयम, कुत्र कुत्र के स्थान पर लिखना है कार्य क्षेत्रे त्वरणीयम, पूरा त्वरणीयम भी हमको लिखना होगा। तीसरा प्रश्न देखते हैं उचितम योजयत, सही जोड़ियां मिलाना है। आ खंड से बा खंड को सही मिलाना है। मनसा सततम स्मरणीयम, का को सततम स्मरणीयम से मिलाएंगे। वचसा सततम वदनीयम, खा को सततम वदनीयम से मिलाएंगे। भोग भवने न रमणीयम, न रमणीयम से मिलाएंगे। लोकहितम करणीयम, करणीयम से मिलाएंगे। अहर्निशम जागरणीयम, जागरणीयम से मिलाएंगे। प्रश्न चार देखते हैं। शुद्ध वाक्यानाम समक्षम आम, अशुद्ध वाक्यानाम समक्षम न इति लिखत। का कष्ट पर्वते चरणीयम, क्या हमें पर्वतों के कष्ट रूपी पर्वत पर चढ़ना चाहिए? आम। दुख सागरे न तरणीयम, दुख सागर से हमें तैर कर नहीं निकलना चाहिए। ना। न जातु दुखम गणनीयम, हमें अपने दुखों की गणना नहीं करनी चाहिए। आम, आम यानी हाँ। विपत्ति विपने न भ्रमणीयम, हमें विपत्तियों के वन में भ्रमण करते हुए नहीं निकलना चाहिए। ना, ना यानी नहीं। अहर्निशम जागरणीयम, हमें नियमित रूप से जागृत रहना चाहिए। आम यानी हाँ। इस तरीके से आम और ना प्रश्न पूर्ण होता है। प्रश्न पाँच, उचित पदेन रिक्त स्थानम पूरयत। यहाँ ब्रैकेट में शब्द दिए गए हैं, इनमें से चुनकर खाली स्थान हमको भरना है। बंधुजना ए स्थिता गह्वरे, बंधुजन जो गुफाओं में निवास कर रहे हैं या दूर स्थानों पर निवास कर रहे हैं, तो गह्वरे इसमें लगाएंगे। लोकहितम मम करणीयम, तो करणीयम शब्द लगाएंगे। भोग भवने न रमणीयम, तो न रमणीयम इसमें भरेंगे। कार्य क्षेत्रे त्वरणीयम, कार्य क्षेत्र में हमें शीघ्रता से जाना चाहिए, तो त्वरणीयम इसमें भरेंगे। कष्ट पर्वते चरणीयम, पर्वतों के पर्वत रूपी कष्ट जो हैं, पर्वत रूपी कष्ट जो हैं उनके ऊपर हमें चढ़ना चाहिए, तो इसमें हम चरणीयम को खाली स्थान में भरेंगे।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। नामोल्लेख पूर्वकम समास विग्रहम कुरुत। इन समास शब्दों के समास विग्रह करके उनके नाम लिखने हैं। इनके बारे में अध्ययन के लिए मैंने एक अलग से समास के बारे में वीडियो बनाया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। फिर भी ये अध्याय में है इसलिए इनके विग्रह में कर देता हूँ। लोकहितम, लोकस्य हितम, ये तत्पुरुष समास है, षष्ठी तत्पुरुष है। भोग भवने, भोगस्य भवने तत्पुरुष समास। कार्य क्षेत्रे, कार्यस्य क्षेत्रे तत्पुरुष समास। दुख सागरे, दुखस्य सागरे तत्पुरुष समास। और कष्ट पर्वते, कष्टस्य पर्वते, ये भी तत्पुरुष समास है। इस प्रकार से आपको इन समास के विग्रह करके इनके नाम लिखने हैं। इनके बारे में और अध्ययन करने के लिए आप मेरे समास विग्रह के वीडियो को जरूर देखिएगा। प्रश्न सात, रिक्त स्थानम पूरयत। ये श्लोक है जो आपके अध्याय में आए हुए हैं। ये श्लोक नंबर तीन है और नंबर चार है जो मैंने नीचे लिखे हुए हैं। आप इनमें से देख के इनको भर सकते हैं या फिर अपनी पुस्तक से इनको लेके पूर्ण कर सकते हैं। इन श्लोक को हमको कंठस्थ भी करना चाहिए।